आज स्ट्रूट्री कमेटी एलेक्शन कमीशन ने फॉरन फंडिंग केस टेकप किया जो फरुख हभीब की तरफ से दाइर किया गए था उसमें फरुख हभीब साफ खुद भी पेश नहीं हुए उनके काउंसल भी पेश नहीं हुए उनकी हाजरी भी नहीं हुई हमारी पीपल पाउंसल पेश नहीं हो रही जिन्होंने पहले हमारे पर इल्जाम लगाय हुए थे लिए हमने उनको बार हाक है अब हमने जो फॉरन फंडिंग लिया आप उसके दिखाए कोई आप उसके और ललसी जो आपने बोली हुई है दो साल से आपने केस किया है वो बताईएगा प सब लोगों को पब्लिक अतलाज भी पता है आज जो ना उनको वकील पेश हुआ है ना ही वो फरुक हभीब साब फुट पेश हुए है अब बात हो चुकी है मुदाई सोस्त और गवाज चोस्त वारी बात हुए हम जो जिलको मुल्जम बनाए हुए हुए उने सो कॉल्ड व सब्सक्राइब को चाहिए कि आज इसके से कुमे-डी केंटीनों के जो की यादत में लाच कोई और उसकी हजडरी को गैर हादर बहुत ज्यादा बदनाम किया है यहां पर जिसको कभी हो आइपोड करे जाते हैं कभी तो लाज से काम लेते हैं उसकर कहते हैं अब फॉर्म फंडिंग पीटियाई के उपर बहुत ज्यादा एलिगेशन फॉर्म फंडिंग की अब उन्होंने तब जो को डाइवर्ट करने के लिए उन्होंने कांटर अटैक के हमारे उपर किया जो के फिल्कुली फुर्वियस केस है इल्लीगल केस है अब वह बहाने ढूंड रहे हैं हर किसी आप चीज में बता दिए पीटियाई ने कोई अपना एक पाउं पे खड़ी हो किसी चीज किसी एक इशू पर बता हैं अब वो क्योंकि वो पुरी तरह से बस गए हैं इसी वज़ाई से उन्हों दिले के हर्में इस्तमाल किये अपने चीफ एलेक्शन कमिशन साब की कमिशनर साब की वो हो जाए अपना मुदत उनकी खत्म हो जाए तो नेक्स जो उनके चीफ है अपनी मर्जी के लिए लिए झांके झांके झांके